राहूल गांदी जी मेरे नेता कांग्रेस पार्टी के वरिस्क नेता गन मुख्य मंत्री हर प्रदेश के कांग्रेस के मुख्य मंत्री महोदाए AICC के महा सचिव और सचिव महोदाए यहां उपस्तित सारे नेता गन मेरी बहनों और भाईयों और खास दोर से उत्तर प्रदेश की हर विधान सबा अर जिले से यहां उपस्तित मेरे कारिकर्टा गन को आज दिल्ली में बहुत बहुत स्वागत मेरे पीछे बड़े बड़े अक्षरों में आपको दिखना है भारत बचाओ रैली आप सब हर शहर से हर जिले से देश के कोने कोने से यहां इस मकसद से यहां आए हैं तो इसका मतलब क्या है यह देश यह हमारा देश क्या है और हम किन ताकतों से किन शक्तियों से इस देश को बचाना चाहते हैं सवाल उचता है हमारा यह देश है क्या ये देश एक अनोखे स्वतंत्रिता संग्राम से उबरा एक ऐसे अंधोलन से उबरा जिसने अहिंसा और फ्रेम के जरीए दुनिया के सबसे बड़े सामराज को शिकस्त दिया ये देश फ्रेम का देश है अहिंसा का देश है भाई चारे का देश है एक दूसरे का हाथ थामने की आदत है ये देश एक लड़की के दिल में सक्षम बनने की अकांग्शा है ये देश एक नौजवान की आँखों में पल रहा मजबूत भविश्य का सपना है देश एक किसान के लहलाते खेत है देश फैक्टरी में काम कर रहे मजबूर की कड़ी मेहनत है देश एक फौजी के दिल में मात्र भूमी के लिए जान देने की इच्छा है देश अच्छाई सच्चाई और विकास का सपना है देश और उस सपने को देखने का हक उसका अधिकार हर नागरिक को देने का देने वाला सम्विदान है ये देश हर हिंदुस्तानी को समानता स्वतंतरता और स्वाबिमान देने वाला लोकतंत्र लोकतंत्र की शक्ती देने वाला है ये देश हमें इस देश को बचाना है क्योंकि आज इस भारत में एक ऐसी सरकार और विचारधारा का साया चाया है जिसके जरिये ना समानता का अधिकार बचा है ना एक स्वतंत्र और स्वाभिमानी भविश्य का कुछ सालों पहले हमारे देश के अर्थ्वेवस्ता ऐसी गती से बर रही थी कि दुनिया हमारे तरफ देखने लगी ये कहा जाता था कि चीन की तरे हिंदुस्तान की अर्थ्वेवस्ता भी इतनी तेजी गती से बर रही है कि भारत की अर्थ्वेवस्ता भी विश्व की सबसे विकसे तर्थ्वेवस्ताओं की तरे मजबूत बन रही थी विदेशी पूंजी भारत में आने लगी हमारे उद्योग मजबूत बने मन्रेगा जैसी ग्रामीन योजनाव के जरीए रोजगार बने लेकिन आज भाजप्पा के छे सालों के राज के बाद स्थिती ये बन गई है कि रोजगार बरने के बज़ाए घट रहे है हद से ज्यादा बढ़ गई है फैक्टरियां बंद हो रही है कार मोटरसाइकल टीवी फ्रेज बिसकुट कपड़े सब कार खानों का काम घट रहा है छोटा व्यापारी असफल जी-स्टी से जूज रहा है एक तरफ आप से काम चीना जा रहा है और दूसरी तरफ महिंगाई बढ़ती चली जा रही है फिर भी हर बस्टाप पे हर अखबार में हर टीवी के चैनल पे भाजबपा के इस्तिहार में आपको लिखा क्या दिखता है मोदी है तो मुमकिन है असलियत ये है बेहनों और भाईयों कि बाजबपा है तो सौर रुपे की कीलों की प्याद मुमकिन है बाजबपा है तो पेतालिस साल में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी मुमकिन है बाजबपा है तो चार करोड नौकरिया नश्ट होना बाज अपा है तो 15,000 किसानों की आत्मात्या बाज अपा है तो भारते रेलवे और एर पॉर्ट की बिक्री बाज अपा है तो ऐसे कانून بن रहे हैं जो हमारे समविधान के खिलाफ है ऐसे कानून जिनकी विभाजनकारी नियत से देश का सम्विधान खत्रे में है मैं आज आप सबसे कहना चाहती हूँ जो यहाँ इस राली में उपस्तित हैं जो अपने घरों में बैठ कर टीवी पर देख रहे हैं कश्मीर से लेकर अरुनाचल प्रदेश तक उत्तर प्रदेश से लेकर तमिलनाड तक जहां तक मेरी आवाज पहुँच सकती है देश के कोने कोने में बसे अपने देश के एक-एक नागरिक से मैं कहना चाहती हूँ अपनी आवाज उठाईए ये देश आपको प्यारा है तो आप सब देश की आवाज बनो आज अगर हम अपनी आवाज नहीं उठाएंगे अगर हम इन परिस्थितियों को देखते हुए भी भाए और जूटे प्रचार के अंदकार में दबे रहेंगे अगर हम चुप रहेंगे तो हमारे देखते देखते बाबा साहे बंबेत को द्वारा लिखा गया हमारा क्रांतिकारी संविधान नष्ठ हो जाएगा हमारे देखते देखते इस देश का विभाजन शुरू हो जाएगा और हमें इस गुना के उतने ही दोशी होंगे जितने भाजप्पा और आरेसेस के जूटे एहंकारी और ब्रस्ट नेता है कुछ दिनों पहले मैं अवद के एक किसान के घर गई शायद उनकी उम्र मेरे पिता की उम्र से थोड़ी ही कम थी अपने जीवन काल में उन्होंने संघर्श ही संघर्श देखा किसानी के साथ साथ लोहार का काम करते थे नोट बंदी के बाद उनका ये काम बंद हो चुका उनकी पाँच बेटियां थी, एक बेटा नोट बंदी के बाद बेटा मजबूर हुआ, उसे उत्तर प्रदेश छोड़ना पड़ा दूसरे प्रदेश में नौकरी ढूनने के लिए गया इनी परिस्तितियों में इस किसान ने अपनी तीन बेटियों का विवा कराया अब उसके घर में दो बेटियां और उसकी बहु दो कोतियां रहती थी तब ही उसकी एक बेटी का बलातकार हुआ अपराधी प्रदान का बेटा था पुलिस ने रिपॉर्ट दर्ज करने से मना कर दिया ये लड़की हमत नहीं हारी हर रोज बगएर अपने पिता के मदद लेते ट्रेन में बैठ कर अगले जिला में अगले जिले में अपनी लड़ाई लड़ने के लिए कचहरी जाती यहां पर उसके गाओं में प्रधान और उनके परिवार के लोगों ने बेरहनी से उसके पिता को पीता उसके खेत जला डाले उसकी नौ साल की भावी की बैटी को भयंकर तरे से धमकाया फिर भी वो हिम्मत नहीं हारी इंसाफ की आस में एक सुबह उठकर अपने घर से अदालत जा रही थी जब अपरादियों ने उसे पक्रा और बीच सरक में उसे जला डाला जलते हुए वे साथ सी लड़की एक किलो मीटर भागी और अंथ में हार कर गिर गई उनके घर में बैठे हुए मैं उस लड़की की भावी से ये दास्ता सुन रही थी जब उसके पिता ने अपने चेहरे को अपने हाथों में छुपा कर उसके पिता रोने लगे मुझे उस पल में अपने पिता की याद आई उस पिता के अपनी बेटी के प्रेम को देखते हुए मुझे अपने पिता की याद आई जिनके छलनी शरीर को मैंने 19 साल की उमर में मैं घर लाई मेरे आखों में भी हसुआ है मेरे पिता का खुन इस धर्ती की मिट्टी में मिला हुआ है और उस किसान की बेटी का खुन भी इसी देश की धर्ती की को सीच रहा है इस देश में जो हत्याचार हो रहा है उसे रोकने का हम सब का कर्तव्य है यह देश हमारा है इसे विनाज से बचाना हमारा नैतिक कर्तव्य है जब हम उस किसान के घर से निकल रहे थे तो उसकी पोती चार पाई पर खड़ी थी एक नौ साल की बच्ची है मैंने उससे पूछा बड़ी होकर तुम क्या बनोगी उसने जवाब नहीं दिया मेरे मन में ये बात आई कि इतनी भयंकर घटनाओं की वज़े से शायद इस बच्ची के सपने खो चुके हैं लेकिन दिल नहीं माना मैंने दुबारा पूछा बड़ी होकर तुम क्या बनोगी इस बार पे आस्टे से बोली जो वकील से भी बड़ा होता है मैं वो बनूँगी मैं जज़ बनूँगी न्याएं हर इनसान का अधिकार है हर इनसान की अकांक्षा है न्याएं की लड़ाई लड़नी लड़ने से बड़ी कोई भी देश भखती नहीं है आज जिस दौर से हमारा देश गुज़र रहा है चारो तरफ अन्याय है महिलाओं के साथ तत्याचार होते हैं तो अपराधियों की रक्षा होती है गरीबों पर मुसीबतें ला दी जाती है और बड़े बड़े उद्योग पतियों के कर्द माफ किये जाते हैं ऐसे कानून बनाए जाते हैं जिससे लाखों नागरिक बंदी की तरे रखे जाते हैं आज अन्याए के खिलाफ जो नहीं लड़ेगा वे इतिहास में कायर कहलाएगा इस देश को बचाना है तो बेहनों और भाईयों मन बना लो इस देश की मिट्टी प्यारी है तो साहथ बांदो भारत देश की रखवाली करना इसमें स्वतंत्रता समानता और स्वाभवान का एक हक बरकरार रखना इस देश के प्रती हम सब की जिम्मेदारी है अवद में उस गाओं में एक नन्नी सी लड़की के सपनों की तरे हर हिंदुस्तानी के सपनों को सुरक्षित रखना हमारी जिम्मेदारी है आप सब की जिम्मेदारी है और इस जिम्मेदारी को निभाने के लिए सबसे बड़ी भूमे का कांग्रिस के मेरे कारेकरता बेहन और भाई आप सब की है आप सब यहां आए हैं आज अपने बेश को बचाने के लिए ये भावना लेकर यहाँ आए है इसके लिए मैं एक बार फिर आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ जैहिन जैहिन जैहिन